हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम बात करेंगे fentas plus oral suspension के बारे में कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है, पशुओं में किस किस कंडीशन में आप इस सोल्यूशन का यूज़ कर सकते हैं, पशुओं में इस सोल्यूशन को देने की डोज क्या है। तो दोस्तों fentas plus के रिगार्डिंग पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों fentas plus Intas कंपनी का एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। दोस्तों जब कभी भी आप इस सोल्यूशन का यूज़ पशुओं में करते हैं तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको इस सोल्यूशन के पशुओं में देखने को मिलते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात अगर हम इस सोल्यूशन के अगर कंटेंट की करें तो इस सोल्यूशन में ईच एम एल में फेनबेंडाजोल इसमें 15 एम जी डाला गया है। इसके साथ इसमें प्राज़िक्वांटेल है जो कि इसमें ईच एम एल में 5 एम जी इसमें डाला गया है। दोस्तों fentas plus एक broad spectrum anti helminthic drug है। दोस्तों अगर आपके जानवर में एंडोपैरासाइट इन्फेक्शन की अगर समस्या हुई है कि पशु में अगर पेट के कीड़ों की अगर समस्या है तो उस केस में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस सोल्यूशन का यूज पशु में कर सकते हैं। दोस्तों एंडोपैरासाइट इन्फेक्शन में अगर पशु में राउंड बॉम्ब का अगर इन्फेक्शन है, लंग्स बॉम्ब इन्फेक्शन पशु में हुआ है या इसके साथ अगर पशु में टेप बॉम्ब का अगर इन्फेक्शन हुआ है तो उस केस में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस सोल्यूशन का यूज पशु में कर सकते हैं। दोस्तों एंडोपैरासाइट इन्फेक्शन की वजह से पशु अपना खाना पीना कम कर देता है, डे बाय डे पशु का बॉडी वेट गिरना शुरू हो जाता है, पशु में हमें इंडाइजेशन की समस्या भी देखने को मिलती है, कई बार पशु के गोबर में ब्लड आना शुरू हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों पशु में हमें कई बार इमेसिएशन कंडीशन तक देखने को मिलती है कि पशु की हड्डियां तक दिखने लग जाती हैं। तो दोस्तों इनमें से अगर किसी भी तरह की दिक्कत अगर आपके जानवर में आपको देखने को मिल रही है तो उस कंडीशन में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस सोल्यूशन का यूज पशु में कर सकते हैं। दोस्तों fentas plus oral suspension का यूज़ आप मेनली छोटे जानवरों में ही काफ और शीप गोट के केस में ही कर सकते हैं। दोस्तों इन जानवरों में इस सोल्यूशन की अगर डोज की अगर हम बात करें तो दोस्तों काफ के केस में 15 से 30 एम एल तक और शीप गोट के केस में 3 के जी बॉडी वेट के ऊपर 1 एम एल के हिसाब से आप इस सोल्यूशन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। दोस्तों इस दवा के अगर पशुओं में अगर हम यूज़ की अगर हम बात करें कि कैसे आपने पशु में यूज़ करनी है तो दोस्तों आपने सुबह भूखे पेट अर्ली मॉर्निंग आपने इस दवा का यूज़ पशु में करना है। उसके बाद लगभग आपको 1 से 2 घंटे तक आपने पशु को ऑफ फीड रखना है ताकि इस दवा का यूज़ पशु में अच्छे से हो जाए। दोस्तों fentas plus एक प्रेगनेंसी सेफ suspension है और गाभिन पशुओं में भी आप इस दवा का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों 3 महीने के अंतराल पर आप इस suspension को पशु में दोबारा रिपीट कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक और उसकी फुल इन्फॉर्मेशन के साथ।